अगर आपको मेरे वीडियो अच्छे लगते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और बैल आइकन को दबाईए लद्दाख जमु एंड कश्मीर स्टेट का सबसे उचा प्लाटू है अट अ हाइट ऑफ 9000 फीट अबफ में सी लेवल ये जो बात हो रही है ये 2019 की बात हो रही है यानि की October 2019 के बाद तो हमें पता है कि जमु और कश्मीर दो यूनियन टेरिटरी बनने वाले हैं और लद्दाख भी एक यूनियन टेरिटरी बनने वाला है बट अगर इससे पहले की बात करें तो लद्दाख जमु एंड कश्मीर के स्टेट में आता था और जमु और कश्मीर का सबसे हाइस्ट प्लैटू था लद्दाख लद्दाख हिमाले से कारकोरम रेंज के बीच में आता है जहां पे कारकोरम उसके नौर्थ में है और हिमाले उसके साउथ में है एक बहुत इंपॉर्डन पार्ट ये है कि इंडस रिवर लद्दाख से होती हुई क्रॉस करती है तो लद्दाख बेसिकली डेजर्ट कैसे बना अगर आपने ओरोग्राफिक रेंफॉल के बारे में पढ़ा होगा तो आपको पता है कि एक विंडवर साइड होता है और एक लीवर साइड होता है यानि कि जब भी रेंबीरिंग विंड्स ऐसी विंड्स जिसमें मॉस्टर का कंटेंट जादा होता है वो हेवी रहती है जनरली और जब किसी पहाड से वो टकराती है तो एक साइड में वो बारिश करती है उस साइड को कहते हैं विंड्वर साइड और जो दूसरा साइड है वहाँ पे रिलेटिवली कोई बरसात नहीं होती क्योंकि ये winds वहां पे पहुंचते पहुंचते dry हो जाती है तो उस वाले side को कहते हैं लीव और side लदाख जो है वो हिमालिया का लीव और side है यानि कि rain shadow area जिसके वज़े से लदाख में कोई खास बरसात नहीं होती यहां पे winter rainfall की वज़े से snowfall होता है इसी वज़े से लदाख एक desert की तरह classify होता है लदाख में किस तरह का climate देखता है summer के time पे यहां पे dry और बहुती soothing climate होता है जो temperature यहां पे होता है वो 3-35 degree का रहता है और winter के time पे minus 40 degree जैसा chilling climate लदाख में पाया जाता है इंडिया का सबसे ठंडा जगा है द्रास जो कि लदाख में situated है लदाख के area में एक specialty है यहां पे एक इंसान sun के साथ-साथ frost को experience भी कर सकता है और वो भी इतना कि वो frost से और sunstroke से एक ही time में मर जाए क्योंकि लदाख में कोई खास बरसात नहीं होती तो यहां पे कोई vegetation नहीं होता सिंस vegetation नहीं होता तो supply of oxygen यहां पे काफे reduced होता है जो कोई भी tourist यहां पे घुमने जाते हैं at least 24 गंटे उनको पहले वहां पे रुखना पड़ता है ताकि वहां की जो reduced oxygen level है उसके साथ वो acquainted हो जाए क्योंकि वो ऐसा नहीं करेंगे तो hospitalization भी हो सकते हैं और कभी-कभी उनकी death भी हो सकती है दोस्तों अब बात करेंगे flora and fauna और लदाख के बारे में लदाख में काफी बड़ी biodiversity पाई जाती है approximately 350 bird species और करीबन 30 mammal की species यहां पे मिलती है सबसे बड़ा ship of the world जो की है नायन वो यहां पे ही मिलता है और सबसे छोटा ship of the world जो की है Uriel वो भी यहीं पे ही मिलता है भारल एक blue ship है और याक लदाख की सबसे बड़ी animal है जो की transportation purposes के लिए यूज किया जाता है कि इस एरिया में snow leopard पाया जाता है snow leopard आपने बहुत बार सुना होगा यह आयूसीन के according एक vulnerable species है यानि दुनिया भर में इसके कुछ 10,000 संख्या ही बाकी रह गई है so it is in vulnerable category expected है कि और भी जादा यह decrease करती जा रही है तो snow leopard एक बहुत important concern है for environmentalist as well as for the world यह snow leopard यहां पे मिलता है एक और species है Tibetan antilope जो की endangered species है इसका common name है चिरू चिरू की यहां पे काफी hunting की गई क्यूंकि इससे एक खास तरह का वोल मिलता था जिसका नाम था शाटूश शाटूश एक natural fiber था जो की काफी fine quality की थी इसके वज़े से इतने सारे चिरूश को मारा गया कि अभी species endangered है इस animal को क्यूं मारा जाता था बाकी goat और ships की तरह इसका वुल आराम से भी तो निकाल सकते थे उस जानवर को जिन्दा रखे बेसिकली चिरू का जो वुल होता है उसक हातों से चीन करके निकालना पड़ता है नोच करके निकालना पड़ता है इसके वज़े से पहले उस animal को मारा जाता है और फिर उसका जो वुल है उसको नोच नोच करके निकाला जाता है अब इस चकर में इतने सारे animals का hunting वा पोचिंग वा यहां पे कि वो बिचारे endangered category में आ वो लकड़ी है जिससे cricket bat बनती है समर सीजन जनरली छोटा सीजन होता है और यही उनका growing सीजन होता है गर्मी के डाइम पे जो स्नो होता है वो melt कर जाती है जिसके वज़े से वहां पे थोड़ी बहुत पानी की availability मिल जाती है इससे कुछ चोटे मोटे घास पूस और थोड़ करते हैं पहाड से होते हुए जमीन तक यह चैनल बना देते हैं ताकि जो स्नो मेल्ट होगा वो पानी दीरे दीरे चैनल से होता हुआ इरिगेशन लैंड में पहुंच जाए और इनके क्रॉप्स को पानी मिल जाए कितना स्मार्ट आइडिया है राइड कुछ फूर्स यहां पे अविलेबल होती है जैसे अप्रिकॉट वालनट एक्सेटर बट जेनरली लदाक एक तरह से से अग्रिकल्चर के मामने में और यहां पे लोग कंज्यूम करते हैं बार्ली वीट पीस रेप सीड और बीन्स जो कि यह खुद उगाते हैं बात करते हैं लदाक में किस तरह के लोग होते हैं लदाक में या तो आपको मुस्लिम लोग मिलेंगे या तो फिर बुधिस्ट यानि कि यां पर दो रिलीजन्स हैं इस्लाम और बुद्धिजम कुछ यहां पे हिंदू टेंपल्स आपको मिलेंगे आपने वो मूवी देखी है त्री एडियर्स उसमें लास्ट में आपको याद होगा वहां पे एक स्कूल के बारे में डिस्क्रिप्शन है जहां पे बच्चे शीप से वुल निकालते रहते है लद्दाक का एक्चुली शीप रियरिंग एक बड़ा उक्यूपेशन है यहां के जो हर्समैन है यानि की जो शीप को चराते हैं उनका नाम है चैंक पास यहां के गोट्स और शीप में लंबे बाल होते हैं जिनके वज़े से कि यह पाश्मीना सॉल्स वगेरा बनाते है पाश्मीना सॉल कश्मीर का फेमस शॉल है जो कि जगा जगा पे मिलता है यह जो लोग होते हैं यह दूर दरास तक जाते हैं अपने सामान को बेचने के लिए जैसे कि ड्राइफ रूट, पर्ल्स, सेमी प्रेशियस स्टोन्स या तो शॉल्स और रिटर्न में यह खोशते हैं कि यहने कुछ खाने वगेरा को मिल जाए वुमन भी यहाँ पे काफी हार्ड वकिंग होती है लदाक से जो नाशनल हाईवे पास करती है वो है NH1A जो की लदाक का लेह से कश्मीर तक कनेक्ट करती है यह एक पास से होकर के गुजरती है पास मतलब दो माउंटेंस के बीच का जो रस्ता होता है और इस पास का नाम है जोजीला पास ले से कश्मीर कनेक्ट करने वाली NH1A जोजीला पास से हो करके जाती है और एक बाद यहाँ पर important है कि यहाँ पर जो लोग settle किये गए हैं काफी लोग इसमें administrative personals है, काफी लोग इसमें army है अब इन चीजों के वज़े से वहाँ पर trade, business, employment opportunities काफी grow कर चुकी है वहाँ पर airport भी है और road network भी improve कर चुका है लदाक एक बहुत अच्छी एरिया है टूरिजम के लिए, यह monasteries के लिए काफी famous है हमिस गोंफा जो है, वो सबसे बड़ा monastery है लदाक का यहाँ पर बुद्धिस्ट paintings मिलती है, उनका नाम है थंका, यह जो paintings है, यह approximately 12 मीटर लंबी है हमिस गोंफा इनी चीजों के लिए काफी famous है अपार्ट फ्रम लाइट, annually इसमें एक festival होता है जिसे कहते है शेचू, जो कि जून जुलाई के महीने में होता है यहाँ पर दांस करने वाले बहुत सारे events होते हैं, जिसमें के colorful marks डाले जाते है और एक monastery है, लामा यूरू monastery, एक तीसरा monastery है, शेh monastery, यह लेहे के पास है यहाँ पर लदाक के prince का एक बड़ा statue है, और गुद्धा का गोल्ड प्लेटर statue, लदाक में है आकरी monastery है, तिक शेh monastery, यह लेह से 17 km दूर है, यह जो monastery है, यह 12 floors की है और इसमें भी बुद्धा के काफी सारे statue है, और बुद्धिस्ट आर्ट के बहुत सारे collections इसमें है तो यह था एक video about life in desert from NCRT 7th standard, I hope कि आपको यह video पसंद आया होगा इस channel को subscribe जरूर करिएगा, thank you so much for watching, have a nice day